प्रेज द लॉर्ड, जय मसीह की मेरे प्रिय भाई बहनों, आप सभी को प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं बधाई देता हूं और स्वागत करता हूं। जैसे हमने आपको वादा किया कि हम बहुत ही जल्द लौटेंगे राहुल मलिक यानी कि राहुल आर्य के झूठों का खुलासा करने के लिए। जैसे पिछले कुछ वीडियो में आपने देखा होगा कि राहुल मलिक खुद का कैसा मजाक बना लिया उन्होंने गलत तरीके से क्रिश्चियनिटी को पेश करके। राहुल मलिक चाहे कुछ भी कर ले, वो अपना धर्म का प्रचार कर ले, लेकिन जिस दिन उन्होंने यीशु मसीह, बाइबल और क्रिश्चियन विश्वास के विरुद्ध उन्होंने सवाल उठाया तो उसका जवाब देना हमारा फर्ज बनता है, क्योंकि पहला पतरस तीसरा अध्याय पंद्रह वचन हम क्रिश्चियंस को यही आज्ञा देती है, यदि हमारे विश्वास के विरुद्ध कोई भी सवाल उठाए उनको उचित जवाब देना। और इतना ही नहीं, दूसरा कुरिन्थियों दसवां अध्याय पांचवें वचन में भी हम पढ़ते हैं कि मसीह के विरुद्ध उठने वाले हर प्रकार के तर्क और आर्ग्यूमेंट को हम विनाश करेंगे, डिमोलिश करेंगे और यीशु मसीह के अधीन लाएंगे। और पिछले कुछ वीडियो में आपने देखा किस प्रकार राहुल आर्य के झूठों का खुलासा हमने किया है और लगातार हम करते रहेंगे। आज का मुद्दा बहुत ही विशेष है, जहां पर राहुल मलिक ने एक वीडियो बनाया है क्रिश्चियनिटी के अगेंस्ट, ये साबित करते हुए कि क्रिश्चियनिटी में अश्लीलता है, उसमें लड़ाई है और उसमें बहुत गलत चीजें हैं। दोस्तों, ये एक बात को याद रख लीजिए, अगर उस व्यक्ति का बयान सही है तो व्यक्ति के ऊपर आप भरोसा कर सकते हो। और हमने एक बार एक बार नहीं कई बार हमने साबित कर दिया है कि राहुल मलिक कितना झूठ बोलता है और कितने बार पकड़ा गया है। इससे आपको पता चलता है क्या वो विश्वास योग्य है, क्या उसके ऊपर आप भरोसा कर सकते हो। और आज भी इस सीरीज के द्वारा हम ये साबित करके रहेंगे कि राहुल आर्य कितना झूठ प्रचार करते हैं और इतना ही नहीं, उन्हें बाइबल का कोई भी ज्ञान नहीं है। और जैसे बाइबल हमको सिखाती है, हम कोशिश करेंगे उसी प्रकार विनम्रता से उनको जवाब देने के लिए। लेकिन जवाब देने से पहले ये जो वीडियो उन्होंने बनाया है काफी बड़ा वीडियो है, तो मैं एक ही साथ सारे क्वेश्चंस का आंसर नहीं दूंगा। मैं ये वीडियो को जो है अलग-अलग बाट भागों में बांटने वाला हूं। आज इस वीडियो में हम शुरुआत के इंट्रोडक्शन में देखेंगे, जहां पर उन्होंने काफी सारे पॉइंट्स एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक बिना रेफरेंस के दिए थे। वो सारे पॉइंट्स को हम फटाफट रैपिड फायर के तौर पर उसको टच करेंगे और आने वाले एपिसोड्स में उनके एक एक क्लेम को जो है हम अच्छे से जानेंगे और उसके ऊपर मैं रिस्पॉन्स दूंगा। ये पहला भाग है। दूसरा भाग हम क्या करेंगे, जैसे राहुल मलिक ने कहा कि बाइबल में अश्लीलता है, बाइबल में साइंस नहीं है, उसमें लड़ाई है, मारपीट है, चोरी है, शराब पिलाना है, अल्कोहल पिलाना है।
तो हम हमारे विश्वास के विरुद्ध उठाने वाले सवाल का जवाब देंगे, लेकिन उसके साथ साथ एक एक सवाल का जवाब देने के साथ साथ मैं वेदों से कुछ ऐसे सवाल उठाऊंगा और वो सवाल का जवाब मैं देखूंगा कौन देगा। और हम राहुल मलिक जैसे कॉन्स्पिरेसी थियरी, गलत बातों को नहीं, ऑथेंटिक ट्रांसलेशन वाले वेद को लेंगे। आर्य समाज के ट्रांसलेटर्स को भी हम चुनेंगे उनके बयानों के लिए और देखेंगे किस में अश्लीलता है, मारपीट है, झगड़ा है। तो आगे बढ़ने से मेरे प्रिय भाई बहनों, एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगा, ये जो आजकल यूट्यूब में उगे हुए हैं अपने आप को वैदिक धर्मी के डिफेंडर कहने वाले अपोलोजिस्ट, वो क्या है, वो कौन है, वो जानना है तो उसका एक टेस्टिंग पैरामीटर जो है बाइबल में खुदा ने हमें बताया है। वो टेस्टिंग पैरामीटर क्या है, कोई भी व्यक्ति कैसा है जानने के लिए हम पढ़ सकते हैं लूका के किताब में छठा अध्याय में वचन 43 से लेकर 43 से लेकर 45 तक। लूका के किताब छठा अध्याय वचन 43 से लेकर 45 तक मैं वचन पढ़ता हूं, आप ध्यान से सुनिए। कोई अच्छा पेड़ नहीं जो निकम्मा फल लाए, और न तो कोई निकम्मा पेड़ है जो अच्छा फल लाए। हर एक पेड़ अपने फल से पहचाना जाता है, क्योंकि लोग झाड़ियों से अंजीर नहीं तोड़ते और न जड़बेरी से अंगूर। भला मनुष्य, ध्यान से सुनिए, भला मनुष्य अपने मन के भले भंडार से भली बातें निकालता है, और बुरा मनुष्य अपने मन के बुरे भंडार से बुरी बातें निकालता है, क्योंकि जो मन में भरा है वही उसके मुंह पर आता है। तो ये वचन को मद्देनजर रखते हुए आपको ये देखना है कि एक पेड़ का पहचान उसके फल से होता है, और उसके फल से हमें पता चलता है कि वो पेड़ जहरीला है, खाने लायक है या बेकार है। तो चलिए, ये जो आर्य समाज के अपोलोजिस्ट हैं उनके फलों को जरा आप इस वीडियो क्लिप में देखिए और आप खुद निर्णय लीजिए।
अरे अकल के दुश्मन, परमेश्वर शरीरधारी है क्या किताब लिखा है? सुन सुन सुन, गधे कहीं का।
हरामखोर। और सभी भाई नीचे कमेंट लिखे और ऐसे ऐसे जितने भी भड़वे आते हैं उनका विरोध करें। इस जैसे अनेकों जितने भड़वे हैं आप सब अपने अपने स्तर पर कीजिए। कुछ नेता भी जाते हैं भड़वे इधर उधर के, और जो कह
आप अटैक कीजिए, आक्रमण कीजिए, जो पहले आक्रमण करता है वो जीत जाता है। तो आप एग्रेसिव रहिए, अटैकिव रहिए, जो है अटैक करिए। Attack is the best best form of defence. इस्लामियत और ईसाइयत का हम चूल्हे हिलाकर रख देंगे, इनके धर्म का आधार समाप्त कर देंगे। किसी।
ओह, जैसे आपने इस वीडियो में देखा होगा कि जो मन में है वही मुंह से निकलता है, और ये सब देखने के बाद आपको समझ में आ गया होगा कि ये वृक्ष कैसा है, ये पेड़ कैसा है और इसका उद्देश्य क्या है। दोस्तों, ये जितने लोग कहते हैं कि हम वैदिक धर्म के रक्षक हैं, ये वैदिक धर्म के रक्षक नहीं हैं, उसके विनाशक हैं। अगर ऐसे लोग वैदिक धर्म को रक्षा करने आएंगे तो बहुत ही जल्द वैदिक धर्म का नाम और निशान मिट जाएगा। और एक और व्यक्ति है जिसने शायद से वो वीडियो को अपने यूट्यूब चैनल से हटा दिया है। अगर हटा दिया है तो उसको खुद को पता चल गया कि वो कितने गिरे हुए सोच के साथ ऐसे बातें यूट्यूब चैनल पर करते हैं। उस व्यक्ति का नाम तो मुझे नहीं पता है, लेकिन वो व्यक्ति ने शायद से कुछ हफ्तों पहले वो वीडियो में कहा था कि वो पतले कमर वाला लड़का, उसका चैनल बंद करवा दो। तो यहां पर वचन हमको बताता है कि इनके फलों से हम जान सकते हैं कि ये जहरीले पेड़ हैं, गंदे पेड़ हैं या फिर अच्छे पेड़ हैं। तो चलिए हम इस वीडियो सीरीज को शुरू करते हैं और पॉइंट बाय पॉइंट मैं कोशिश करूंगा राहुल मलिक के सवालों का जवाब दे, और साथ ही साथ नेक्स्ट एपिसोड से वेदों से भी कुछ प्रश्न उठाऊंगा, उसका जवाब देखते हैं कि कौन देने आएगा सामने। तो चलिए पहला वीडियो क्लिप देखते हैं।
आज ईसाइयों के मजहब को एक तमाशा बताया जाता है कि ईसाइयों का मजहब क्या एक तमाशा है। कुछ लोग ये बात कहते हैं, मुझे बड़ा बुरा लगता है ये बात जब कहते हैं। ईसाई बंधु इसका जवाब नहीं दे पाते, लेकिन फिर भी बड़ा बुरा लगता है।
तो राहुल मलिक को बुरा लगता है किसी धर्म का मजाक उड़ाना। तो मेरे प्रिय भाई बहनों, उनको बुरा अब लगने वाला है, क्योंकि जैसे हम उनके हर एक झूठों का खुलासा करेंगे, धीरे धीरे उनको मन में ये सोच आने लगेगा कि मैंने ये क्या गलती कर दी है। और इतना ही नहीं, जब उनके ही शास्त्र वेदों के पोल हम खोलेंगे, उन्हीं से अश्लीलता और गंदी बातें जब बाहर निकलेंगी, तब उनको बहुत बुरा लगेगा। क्या क्रिश्चियनिटी मजाक है? वो मजाक नहीं है। ये वीडियो सीरीज के अंत में लोगों को पता चल जाएगा, क्योंकि उठाए हुए सारे सवालों का जवाब बाइबल में है। लेकिन हम देखेंगे उनको कैसे जवाब देंगे जिनका सवाल उन्हीं के वेदों से हम निकालने वाले हैं। आगे देखते हैं।
ईसाइयों का यहोवा, उसका भी एक परिवार है, उसका भी एक बेटा है, बीवी है,
तो शुरू होते ही शायद से हमारे क्रिश्चियन भाई बहनों को हंसी आने लग गई होगी। क्या क्रिश्चियंस इन बातों को मानते हैं कि यहोवा का एक परिवार है, उनकी पत्नी है और उनका बच्चा है? तो जैसे दोस्तों हमने कहा था कि ये राहुल मलिक ने अपनी जिंदगी में बाइबल को छुआ भी नहीं होगा, बाइबल को खोलना और रीड करना तो दूर की बात है, क्योंकि कोई भी क्रिश्चियन इस बातों को नहीं मानता कि यहोवा का पत्नी है, परिवार है और उसका बच्चा यीशु मसीह है। क्रिश्चियन जो मानते हैं वो एक अलग विश्वास है। ना यहां पर राहुल मलिक जो है, जो मुसलमान मानते हैं, उसका कंफ्यूजन, उसका खिचड़ी बनाकर खुद तो कंफ्यूज हो ही गए और उनके चेलों को भी बता रहे हैं। हैरानी वाली बात यह है कि उनके चेले जो हैं राहुल मलिक ने जितने भी वीडियो बनाया है वो सारे वीडियो को रट कर, तोते जैसा रट कर, वो हमारे कमेंट सेक्शन में आकर उन्हीं बातों को लिखते हैं। मैं सोचता हूं कि यार एक बार, एक बार ये लोग अपना आंखें खोलकर, बाइबल खोलकर पढ़ लें तो उनको पता चल जाएगा कि उनका गुरु कितना बड़ा झूठा व्यक्ति है। क्रिश्चियनिटी में पिता, माता और पुत्र का कोई भी आपको हिंट नहीं मिलेगा। मुसलमानों को लगता है, वो कहते हैं कि अल्लाह का बेटा कैसा होगा क्योंकि अल्लाह की पत्नी नहीं है। तो हमारे मुसलमान भाइयों का गलतफहमी जो हम सन ऑफ गॉड में क्लियर कर चुके हैं ऑलरेडी हमारे एक वीडियो में, डिस्क्रिप्शन में आप वो लिंक को ओपन करके चेक कर सकते हैं, क्या मोहम्मद ने प्रॉपरली समझा है सन ऑफ गॉड का मतलब, परमेश्वर का पुत्र का मतलब। आप भी उस वीडियो को देखिए और समझिए, जब क्रिश्चियंस कहते हैं कि यीशु मसीह यहोवा का पुत्र है तो क्या वो शारीरिक संबंध से उत्पन्न हुआ पुत्र है? क्रिश्चियंस इन बातों पे हंसेंगे अगर आप कहते हो कि उनकी पत्नी है। मैं राहुल मलिक को ओपन चैलेंज देता हूं इस वीडियो क्लिप में, पूरे बाइबल को आप जिंदगी का टाइम ले लो और एक बार मुझे कोई ऐसी बातें बता दो जहां पर यहोवा है, उसकी पत्नी है और उसका बच्चा यीशु है। क्योंकि राहुल मलिक जैसे लोगों के दिमाग में गंदगी भरी हुई है और वो गंदगी के कारण वो यही एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर खुदा का बच्चा होगा तो उसकी पत्नी होगी। क्योंकि जब हम वेदों को पढ़ते हैं, हम देवी देवताओं को पढ़ते हैं, वहां पर बच्चे तो ऐसे ही जन्म लेते हैं, है ना। लेकिन क्रिश्चियनिटी ऐसा नहीं है। हम क्रिश्चियंस मानते हैं कि खुदा का अस्तित्व एक है, उनका व्यक्तित्व तीन है। उस अस्तित्व में एक ही खुदा को हम मानते हैं जो कि पिता है और पुत्र मनुष्य बनकर आया ताकि आपको और हमें वो छुड़ा सके, और पवित्र आत्मा हमें बनाए रखता है खुदा के साथ। ये क्रिश्चियंस मानते हैं, ना कि जो राहुल मलिक ने इस वीडियो में कहा सफेद झूठ।
बैठने के लिए तख्त है, रहने के लिए मकान है।
तो दोस्तों यहां पर राहुल मलिक जो है बाइबल को कैसे मिस इंटरप्रेट कर रहे हैं आपको समझ में आ गया। वो कह रहे हैं कि खुदा का तखत है और खुदा का रहने का मकान है। हम पुराने नियम में पढ़ते हैं कि खुदा को कौन समा सकता है, कोई भी भवन में उसे समा नहीं सकता है करके हम पुराने नियम में बाइबल में ही पढ़ते हैं। लेकिन भाई साहब राहुल मलिक को यह पता होना चाहिए कि जब बाइबल में ऐसे शब्द आते हैं कि खुदा का दाहिना हाथ, खुदा का तखत, ये सारी चीजें फिगरेटिवली यूज किया जाता है ताकि मनुष्य उस बातों को समझ सके। तो पुराने नियम में जब हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर अपने दाहिने हाथ से भुजबल को प्रकट करेगा, इसका मतलब ये नहीं कि परमेश्वर का एक ही दाहिना हाथ है और लेफ्ट हैंड जो है उसमें पावर नहीं है। बाइबल को कैसे पढ़ना है, लिटरली पढ़ना है, फिगरेटिवली पढ़ना है, हमसे पूछिए, हम आपको सिखाएंगे अगर आपको नहीं आता है तो। तो यहां पर लिटरली ले रहे हैं, कोई बात नहीं। अगर आप लिटरली ले रहे हैं, आगे चलकर जब हम वेदों को कोट करने वाले हैं दुनिया की सृष्टि के बारे में, वहां पर हम आपको अनुमति नहीं देंगे ये बोलने के लिए कि वेद जो हैं बहुत सारी बातें मेटाफोरिकली और फिगरेटिवली कह रही हैं, उन्हें लिटरली नहीं लेना है, क्योंकि इस व्यक्ति ने लिटरली लिया है और इसका दाम चुकाना पड़ेगा जब हम वेदों को ओपन करेंगे। आगे सुनते हैं।
रक्षा करने के लिए उसकी फौजें भी हैं, खिदमत करने के लिए फरिश्ते हैं।
रक्षा करने के लिए फौजें हैं, कहां से पढ़ लिया बाइबल में से रक्षा करने के लिए फौजें हैं? यीशु मसीह अपने साथ हजारों स्वर्गदूतों को रखे हैं। वो स्वर्गदूत परमेश्वर की महिमा करने के लिए, खुदा चाहता है तो वो उनसे महिमा भी करवा सकता है, खुदा चाहता है तो उनसे खिदमत भी करवा सकता है। इनसे राहुल मलिक को क्या दिक्कत है और इसमें खुदा के ऊपर कैसा सवाल उठता है ये मुझे नहीं पता। आगे सुनिए।
घूमने के लिए ठंडी ठंडी हवाओं में अदन के बाग बगीचे भी उसके पास हैं।
और हमारे भाई साहब राहुल मलिक को इतना ये नहीं पता है कि वो आदन का बगीचा और पूरा दुनिया का सृष्टि खुदा ने ही बनाया। अब इनको ये बात हजम नहीं होती है कि खुदा कैसे वहां पर घूम सकता है, खुदा वहां पर कैसे चल सकता है, क्योंकि इनका जो सोच है उनका खुदा कैसा है हिंदुओं के लिए या फिर वैदिक धर्मियों के लिए, खुदा को कोई देख नहीं सकता है, खुदा कैसा है, मतलब कैसा खुदा है। अगर कोई व्यक्ति अपने बच्चे को जन्म देकर छोड़कर चले जाता है, कभी भी जिंदगी में उस बच्चे को देखने नहीं आता है, वो बच्चा रो रहा है, तकलीफ में, गरीबी में, कपड़े नहीं है उसके पास, उस माता-पिता को आप क्या कहेंगे? उस माता-पिता को आप गालियां देंगे। राहुल मलिक खुद बोलेंगे ये कैसे माता-पिता हैं, कैसे, अ, बच्चों को छोड़ दिया है। तो साधारण मनुष्य अगर अपने बच्चों के लिए इतना कदर कर सकता है, इतना सोच सकता है, सृष्टि को बनाने के बाद क्या खुदा उसके सृष्टि के साथ जुड़ नहीं सकता है? अगर जुड़ता नहीं है तो मैं कहूंगा वैसा खुदा जो है ईगो से, ईर्ष्या से भरा हुआ है और वो सोचता है कि मैं महान हूं, मेरी सृष्टि मेरे सामने कुछ भी नहीं है। ऐसे खुदा को हम नहीं मानते हैं। हम ऐसे खुदा को मानते हैं जो अपनी सृष्टि से प्रेम करता है और अपने सृष्टि से मिलने आता है। ये है हमारा यहोवा, ये है हमारा यीशु मसीह। और इतना ही नहीं, वहां पर ठंडी ठंडी हवाएं, ऐसे करके राहुल मलिक ने कहा। अब राहुल मलिक को यह नहीं पता है कि जब बाइबल को पढ़ा जाता है उसका एक तरीका होता है, उसको हर्मेन्यूटिक्स कहा जाता है बाइबल को स्टडी करने के लिए। अगर उस पैसेज को आप हिब्रू में पढ़ेंगे तो हमको यह पता चलता है कि परमेश्वर जब आदन के बगीचे में आए अपने बच्चों से बातें करने के लिए, अपने सृष्टि से बातें करने के लिए, तो वो इनविजिबल बन के आएंगे, उनकी आवाज नहीं आएगी, कुछ नहीं आएगी, तो उनको पता कैसे चलेगा? तो मनुष्य खुदा को सुन सके, इसीलिए खुदा ने क्या किया, उन वो जैसे समझेंगे उस भाषा में उनसे बात किया। और ठंडी ठंडी हवा का मतलब जब हम हिब्रू में पढ़ते हैं हैवी ब्रीज, मतलब तेज हवा के साथ। तो जब आदम और हवा उस गार्डन में थे, खुदा आने का चिन्ह उनको कैसे पता चला? हवा तेज से बहने लगी, झाड़ियां हिलने लगी करके, ये हम वो वचन में पढ़ते हैं। और यहोवा का आवाज उन्होंने सुना। मनुष्य यहोवा को सुने और यहोवा की उपस्थिति को महसूस करे। ये करवाने के लिए यहोवा अपने आप को ऐसे प्रकट किए। और राहुल मलिक जैसे लोगों को ये बातें कभी समझ में नहीं आएंगी। अगर आएंगी भी, उनके अंदर जो गलत सोच है, उन सारे आ, गलत सोच क्या करते हैं, परमेश्वर के प्रकटीकरण को रोक कर रखी है।
बात करने के लिए आदम भी उसके पास है।
बात करने के लिए आदम नहीं, परमेश्वर ने आदम और हवा को जो है अपने स्वरूप में बनाया, क्योंकि परमेश्वर प्रेम है और जो परमेश्वर प्रेम है उसके प्रेम का जो परिणाम है वो ये सृष्टि है। लेकिन सृष्टि को करने के बाद अगर खुदा छोड़ देता कि जाओ अपने कर्मों में रहो, कर्म करो और कर्म मरो, तो ये खुदा जो है बहुत ही भयानक खुदा हो गया जिसने अपना काम कर दिया और छोड़कर चला गया। लेकिन जिस खुदा की इबादत हम करते हैं, जिस खुदा की आराधना हम करते हैं, वो सृष्टि बनाता भी है और उस सृष्टि के साथ समय बिताता है, उस सृष्टि से प्रेम करता है अपने आप को प्रकट करके। तो आदम को वैसे ही अनाथ नहीं छोड़ दिया, यहोवा ने उसका साथ दिया है। अगर आप ऐसे खुदा की इबादत करते हैं जो आप जानते नहीं है कौन है, उसका पहचान क्या है, वो कैसे बोलता है, क्या करता है, वो नहीं पता है, तो आप एक ऐसे जगह पे खड़े हैं जहां पर बीच समंदर में एक जहाज का दिशा नहीं है। तो सोचकर देखिए आप कैसे खुदा की इबादत करना चाहेंगे, जिसने आपको बनाकर ऐसे ही अनाथ जैसा छोड़ दिया, या फिर वो खुदा जिसने आपको बनाया और आपके साथ प्रेम दिखाने के लिए अपनी उपस्थिति को दिखाया और सब कुछ अपने ऊपर लेकर, अपने जिंदगी को देकर आपको बचाने का वादा किया है। आगे सुनते हैं।
ठीक है, वो शैतान को नहीं हरा पाता।
हमारे प्रिय राहुल भैया को बाइबल का ज्ञान नहीं है और वो बार-बार हमें याद दिला देते हैं और खुद को एक्सपोज करते हैं, खुद का मजाक उड़ाते हैं। कैसे हम देख लेंगे, सबसे पहले हम पढ़ेंगे लूका के किताब आठवां अध्याय अट्ठाईसवां वचन में आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। लूका के किताब आठवां अध्याय अट्ठाईसवां वचन हम पढ़ेंगे। देखिए वचन क्या कहता है, कब्रों में रह, वह यीशु को देखकर चिल्लाया और उसके सामने गिरकर ऊंचे शब्द से कहा, हे परम प्रधान परमेश्वर के पुत्र यीशु, मुझे तुझसे क्या काम, मैं तेरी विनती करता हूं, मुझे पीड़ा ना दे। यहां पर इस घटना को आप पढ़ सकते हैं आठवां अध्याय वचन छब्बीस से लेकर। यहां पर शैतान और अशुद्ध आत्माओं से पीड़ित एक व्यक्ति जब यीशु मसीह को एनकाउंटर करता है, यीशु मसीह के सामने आता है, तो उसके अंदर के शैतान और अशुद्ध आत्माएं किस प्रकार कांपती हैं, डरती हैं खुदा को देखकर। और ये राहुल मलिक कहते हैं कि शैतान को हरा नहीं पाता है, कहां से पढ़कर आते हैं? उनके लिए कोई अलग से बाइबल लिखा है? अगर हाँ, तो पहले आप अपने ज्ञान को सही कीजिए, अपने ज्ञान को सही कीजिए, क्योंकि बाइबल को बाइबल जैसा है वैसे ही पढ़ना चाहिए, ना कि कोई भी छपी हुई इंटरनेट में मिलने वाली किताबों से नहीं। अगला और हम पढ़ सकते हैं चौथा अध्याय, उसी लूका के किताब में चौथा अध्याय इकतालीसवां वचन हम पढ़ेंगे, लुका की किताब चौथा अध्याय इकतालीसवां वचन। वचन कहता है, और दुष्टात्मा भी चिल्लाती और यह कहती हुई कि तू परमेश्वर का पुत्र है, बहुतों में से निकल गई, पर वह उन्हें डांटता और बोलने नहीं देता, क्योंकि वे जानते थे कि वह यीशु मसीह है। तो यहां पर वचनों में भी, भी हमें पता चलता है कि शैतान कैसे यीशु के सामने कांपते हैं, डरते हैं, डगमगा जाते हैं। और हमारे राहुल मलिक कहना चाहते हैं कि वो शैतान को हरा नहीं सकता है। बाइबल पढ़िए। अगर आपके पास बाइबल खरीदने के लिए पैसा नहीं है, हम आपको कुरियर कर देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, पढ़ लीजिए, आपको थोड़ा समझ में आ जाएगा कि बाइबल में क्या लिखा है और इंटरनेट में क्या पड़ा हुआ है।
ठीक है, याबू, याकूब के साथ उसने कुश्ती भी की, उसको गिरा नहीं पाया।
यहां पर बहुत ही अहम सवाल राहुल मलिक ने उठाया है और मैं आशा करता हूं कि बहुत सारे हमारे क्रिश्चियन भाई बहन हैं उनके अंदर भी ये सवाल होता होगा, क्योंकि एक समय में मेरे अंदर भी ये सवाल था और बहुत सारे लोगों को अनकंफर्टेबल फीलिंग आती है और लगता है कि ये कैसे संभव है कि खुदा मनुष्य से लड़ाई करे, अजीब लगता है। अजीब तब लगता है जब हमें पता नहीं कि बाइबल एक्चुअल में हमें क्या सिखाना चाहती है और वहां पर एक्चुअल में घटना क्या हुई थी। अब ये घटना को समझने के लिए हमें बाइबल को उसके संदर्भ में पढ़ना है। बाइबल में से एक वचन को निकालकर ये देखो ये वचन में ये लिखा है कहना बहुत गलत हो जाएगा। यदि आपको विशेषकर बाइबल समझना है तो पूरा कॉन्टेक्स्ट आपको पढ़ना बहुत जरूरी है।
ठीक है, वो गधे चुराने के लिए कह देता था लोगों को।
जहर उगलने वाले राहुल मलिक के अंदर यीशु मसीह के लिए कोई आदर नहीं है। आप सुन रहे हैं और आगे भी सुनेंगे। और ये हंसने वाली बात है कि मैं मैं पहली बार सुन रहा हूं कि यीशु मसीह गधा चुरवाने के लिए ये सब करता था, यीशु मसीह चोरी करवाता था। बेबुनियाद बातें हैं, इंटरनेट से कहीं से पढ़कर आ गए होंगे। इतनी बात मैं राहुल आर्य को बता दूं कि यीशु मसीह जैसा कोई भी पवित्र ना था, ना है, ना रहेगा, क्योंकि खुदा एकमात्र पवित्र है और वो खुदा यीशु मसीह है। और राहुल मलिक ने जो बातें बताई वो आप पढ़ सकते हो मत्ती के किताब में एक इक्कीसवां अध्याय में वचन दो से लेकर तीन के बीच में आप पढ़ सकते हो। मत्ती की किताब इक्कीसवां अध्याय वचन दो से लेकर तीन, वहां पर क्या लिखा है देखिए, पहले वचन से पढ़ता हूं। जब वे यरूशलेम के जब वे यरूशलेम के निकट पहुंचे और जैतून पहाड़ पर बेतफगे के पास आए तो यीशु ने दो चेलों को यह कहकर भेजा कि अपने सामने के गांव में जाओ, वहां पहुंचते ही एक गधी एक गधी बंधी हुई और उसके साथ बच्चा तुम्हें मिलेगा, उन्हें खोलकर मेरे पास लाओ। प्रॉब्लम यह है कि राहुल मलिक पूरा पढ़ते नहीं है। जैसे मैं बताता हूं हमेशा कि संदर्भ होता है, कॉन्टेक्स्ट होता है। यह वचन को लेकर राहुल मलिक झूठ कहना चाहते हैं कि यीशु मसीह गधा चुराने के लिए कहते हैं। जब आपके पास मोबाइल है, कोई आएगा आपके मोबाइल को ले लेगा आपके सामने से, आप क्या करोगे?
दे देंगे आप उसको? आप उसके साथ लड़ेंगे, वाद विवाद करेंगे, बहस करेंगे, उसको लेने नहीं देंगे, बराबर? आगे का वचन पढ़िए, तीसरा वचन पढ़िए। वचन कहता है, यदि तुमसे कोई कुछ कहे तो कहो कि प्रभु को इनका प्रयोजन है, तब वह तुरंत उन्हें भेज देगा। क्या पढ़ा आपने? कोई भी तुमसे पूछे तो कहो कि प्रभु को इनका प्रयोजन है, तब वो तुरंत उन्हें भेज देगा। तो यहां पर जब चेले वहां पर गए थे, छुपके से कपड़ा डालकर उसको ऐसा पकड़ कर लेकर नहीं आए। यीशु ने कहा कि तुम जाओ उस गांव में और तुम्हें वहां पर गधा मिलेगा, उसका बच्चा मिलेगा, उसे खोल कर लेकर आओ। यदि उसका ओनर आए, कोई भी आए, तुम उसको बोलना कि ये प्रभु को चाहिए, प्रभु के उपयोग में आने वाला है। आप बाइबल में या कहीं पढ़ते हो या फिर कोई भी आप अपना कॉन्स्पिरेसी थियरी वाला बुक लाकर दिखाइए कि ये घटना में चेलों के साथ उस गधे के ओनर के साथ हाथापाई हुई, झगड़े हुए, वहां पर लड़ाई हुई और वो जबरदस्ती उस गधे को चोरी कर कर लेकर आए, उठा कर लेकर आए, किडनैप कर कर लेकर आए। नहीं, ये राहुल आर्य जैसे लोगों का मनगढ़ंत बातें वो बताते हैं। यहाँ पर यीशु मसीह ने चोरी नहीं, यहाँ पर यीशु मसीह अपने प्रभुता को दिखा रहे हैं और पुराने नियम का जो घटना है वो यहाँ पर पूरे हुए हुए हम देख सकते हैं। तो चलिए अगला क्लिप देखते हैं।
शराब पी लेता था कभी कभार,
शराब पी लेता था कभी कभार। मैं राहुल मलिक को एक और बार चैलेंज देता हूं कि आप कौन से वचन के आधार पर आप बात, बात कर रहे हैं कि यीशु मसीह शराब पीते थे और शराब पिलाते थे। कोई भी ऐसा वचन नहीं है बाइबल में यह साबित करने के लिए। ये मनगढ़ंत कहानी बनाकर खुद का मजाक बनाते रहो, बनाते रहो, बनाते रहो। अगले, अगले क्लिप को देखते हैं।
ठीक है, वो अपने आमने सामने बैठ करके लोगों की हत्याएं भी करवा देता था और सारी बहुत सारी चीजें हैं।
राहुल मलिक को और उनके पूरे थैंक्स भारत परिवार को, जितने भी उनके सब्सक्राइबर्स हैं या फिर उनके साथ काम करने वाले जितने भी यूट्यूबर हैं और जितने भी कोई भी है, महेंद्र पाल आर्य, कोई भी, ओपन चैलेंज दे रहा हूं मैं सभी को, अगर आप प्रूव करके दिखा दें कि यीशु मसीह अपने सामने लोगों का कत्ल करवाया तो आप जो चाहें मैं वो करने के लिए तैयार हूं। आप चाहते हैं मैं Glory Apologetics चैनल को बंद कर दूं, चलिए मैं वादा करता हूं Glory Apologetics यूट्यूब चैनल को बंद कर दूंगा, फेसबुक पेज को बंद कर दूंगा, मैं हिंदू बन जाऊंगा, मैं वैदिक धर्मी बन जाऊंगा, मैं आपके साथ मिलकर वेद का प्रचार करूंगा, यदि आप साबित करें कि यीशु मसीह ने अपने सामने बैठकर लोगों का कत्ल करवाया। और ये जो बातें हैं वापस से इंटरनेट से पड़ी हुई बातें हैं, अपना खुद का मजाक कब तक करवाते रहोगे राहुल मलिक? लूका की किताब 19वां अध्याय 27वें वचन की ये बात है। इसका जवाब हमने ऑलरेडी, इनका कोई आर्य थे, आर्यवीर कोई तो है जो वीडियो बनाकर यूट्यूब में डाले थे उनके कोई चेले ने, उसका रिस्पॉन्स इमरान है जो मुसलमानों के अपोलोजिस्ट, उन्होंने ये सवाल उठाए हैं। इनके सवालों का जवाब भी जो है हमने दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वो लिंक को ओपन कीजिए और जानिए लूका 19वां अध्याय 27वें वचन का अर्थ क्या है। यीशु मसीह को पूरे दुनिया में शांति का परमेश्वर माना जाता है, शांति का प्रतीक माना जाता है। जो जो खुदा मनुष्य बनकर आकर अपने हाथों में कील ठुकवा सकता है, मरकर लोगों को बचा सकता है, उनके चेले एक एक को ऐसे घोर मरण से गुजरना पड़ा। कितने चे, उनके चेले ने कितना कत्ल किया। पतरस को उल्टा सूली पर लटका दिया गया, एक का गला काट दिया गया, एक को पथराव किया गया, एक को तेल में उबाल दिया गया, सारे चेलों को कत्ल किया गया, भाले से मार के कत्ल किया गया। और ये राहुल मलिक कहते हैं कि सामने बैठकर कत्ल करवाया, कौन से सपने में है? जाग जाओ राहुल मलिक, जाग जाओ, यीशु बहुत जल्दी आने वाला है, आप मन फिराइए, नहीं तो फिर आपका क्या होगा, ये आप उस समय में रिग्रेट करेंगे और पछताएंगे कि मुझे मौका मिला और मैंने उस मौके को गवा दिया। चलिए आगे क्लिप में देखते हैं क्या है।
सब एक जैसे हो जाएंगे तो कैसे पृथ्वी चलेगी, धरती कैसे टिकेगी?
बिल्कुल सब एक जैसे हो जाएंगे तो पृथ्वी नहीं टिकेगी, आप जैसे हो जाएंगे तो पृथ्वी का विनाश जो है बहुत ही जल्दी हो जाएगा। पृथ्वी का तो दूर की बात, आप अपने खुद का धर्म का विनाश कर रहे हो, लोगों के सामने खुद का मजाक बना रहे हो और लोग वैदिक धर्म को देखकर हंस रहे हैं वैसा बना रहे हो, तो खुद को आप ऐसे गड्ढे में मत डालना। आप अपने आप को जरा आईने में देखिए कि इतना झूठ बोलकर आप इस दुनिया में साबित क्या करना चाहते हैं। और जितने भी बातें बाइबल से हैं लाते रहिए, उन सारे सवालों का जवाब हम देते रहेंगे, क्योंकि हम यीशु प्रेमी हैं, झूठे धर्मी नहीं। आगे देखते हैं।
देखिए, पिछली वीडियो में मैंने बताया था जीसा ईसा मसीह जो हुए हैं उनका जीवन तेरह वर्ष से तीस इकतीस वर्ष तक कहां बीता, और उसमें एक बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्यात्मक पुस्तक आज सबके सामने उपलब्ध है, निकोलस नोटोविच की the unknown life of Jesus Christ. आप डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, आपको लिंक मिल जाएगा, फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर लेना, आपको बहुत सारी चीजें मिलेंगी। और बहुत सारी जो अन्य पुस्तकें थी जो मैंने वीडियो में बताई थी, वो सारी पुस्तकें धीरे धीरे आपको आगे उपलब्ध करवाता जाऊंगा फ्री में। सभी ईसाई भाई ध्यान दें।
तो राहुल मलिक भाई साहब को अभी नींद से जागना होगा, क्योंकि निकोलस नोटोविच का जो किताब है उसका पोल हमने कितने अच्छे से खोला है, ये बहुत सारे लोगों ने जो वीडियो देखा है वो जानते हैं। और किस प्रकार निकोलस नोटोविच को ही लेकर हमने राहुल मलिक को झूठा साबित किया। और ये यूट्यूब में जब तक ये वीडियोस पड़े रहेंगे तब तक लोग देख देख कर हंसते रहेंगे कि किस प्रकार राहुल मलिक खुद का बेइज्जती करवा रहे हैं। यदि आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है, उसका डिस्क्रिप उसका भी लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसमें जान सकते हैं कि क्या अननोन लाइफ ऑफ क्राइस्ट जो निकोलस नोटोविच की किताब है वो वाकई में ऑथेंटिक है या झूठ से भरा हुआ है, एविडेंस के साथ हमने साबित किया है। चलिए आगे सुनते हैं।
आज की वीडियो का विषय है दी एक्स रेटेड बाइबल। बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है ये, अत्यंत महत्वपूर्ण है प्रत्येक ईसाई बंधु के लिए जानना।
जी जी, बहुत ही <laughs> महत्वपूर्ण विषय है। राहुल मलिक, जैसे मैंने पिछले कुछ वीडियो में मैंने कहा, इनको इनको लगता है कि इन्होंने कुछ नई खोज कर ली है। ये जो जो आर्ग्यूमेंट, जो जो बयान को लेकर आ रहे हैं ना, ये सारे बयानों को 40 साल पहले, 60 साल पहले, 30 साल पहले या फिर कम से कम 4 से 5 साल पहले ही इसका रेफ्यूटेशन दे चुका है। पर देरी ये है कि ये भाई साहब को एक बार चेक करना है, जिस विषय में मैं वीडियो बनाने जा रहा हूं उस विषय का जवाब किसी ने ऑलरेडी दे दिया है या नहीं दिया है। वैसे तो एक्स रेटेड बाइबल जो है वो काफी सारे मुसलमान इस्तेमाल करते थे। ओसामा अब्दुल्ला करके एक मुसलमान है, वेस्टर्नर अपोलोजिस्ट है इस्लाम के, वो इस्तेमाल करते थे और उनका पूरा का पूरा खुलासा जो है हमारे क्रिश्चियन अपोलोजिस्ट जैसे सैम शमून है या फिर डेविड वुड है, उन्होंने अच्छे से किया है। लेकिन अभी बारी है इनकी, जिनका खुलासा हम करेंगे और साबित करेंगे कि ये नींद से उठकर आकर कुछ नया लेकर आते हैं ऐसा सोचते हैं। और इनके चेले भी जो जो बातें ये कहते हैं उनको सत्य समझकर जय गुरुदेव बोलकर उनके हर एक बातों को मानते हैं। काश उनके चेले आंखें खोलकर साहस करके एक बार बाइबल को ओपन करके पढ़ ले। तो ये एक्स रेटेड बाइबल जो भी बयान ये करने वाले हैं उसका आर्ग्यूमेंट पर्सनली मैं कहूं काफी साल पहले मुझे पता चल चुका है और जो जो आर्ग्यूमेंट इस वीडियो में बताने वाले हैं वो सारे आर्ग्यूमेंट का सवाल है, इसका आश्वासन मैं आपको दिलाना चाहता हूं। आगे सुनिए।
और समझना जरूरी है जो अपनी मां को मां, बहन को बहन मानता है और एक सभ्य समाज में रहना चाहता है, ठीक ठीक व्यवहार करना चाहता है, तो उन सबके लिए वीडियो देखनी अत्यंत महत्वपूर्ण है।
तो ये सभ्य समाज की बात कर रहे हैं और इनके वीडियोस को देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा कि सभ्य समाज के आ, ये एलिमेंट है या नहीं।
हरामखोर। और सभी भाई नीचे कमेंट लिखे और ऐसे ऐसे जितने भी भड़वे आते हैं उनका विरोध करें। इस जैसे अनेकों जितने भड़वे हैं आप सब अपने अपने स्तर पर कीजिए। कुछ नेता भी जाते हैं भड़वे इधर उधर के, और जो कह
आप अटैक कीजिए, आक्रमण कीजिए, जो पहले आक्रमण करता है वो जीत जाता है। तो आप एग्रेसिव रहिए, अटैकिव रहिए, जो है अटैक करिए। Attack is the best form of defence. इस्लामियत और ईसाइयत का हम चूल्हे हिलाकर रख देंगे, इनके धर्म का आधार समाप्त कर देंगे। किसी
सभ्य समाज में लोगों को बात करने का तरीका होता है। शुरुआत में मैंने क्लिप में आपको बताया कि किस प्रकार गालियां बक रहे हैं और इतना ही नहीं, माँ को माँ मानने वाले ऐसे बातें कर रहे हैं, कोई बात नहीं, आप जो बाइबल से सवाल उठाएंगे उनका जवाब तो हम देंगे ही। और साथ साथ में यामा यामी ये सब कौन है? ये सब वेद में रहने वाले लोग हैं। इंद्र, अग्नि, हरिहरा, ये सब कौन है? ये सब वेद के कुछ कैरेक्टर्स हैं। उनके कैरेक्टर्स के उनके कैरेक्टर्स को भी हम लोग देखेंगे, क्या वो सभ्य समाज के लिए लायक है और क्या राहुल आर्य में हिम्मत है? ये सारी बातें वो अपने माँ बहनों के सामने, पत्नी के सामने पढ़कर दिखाए कि वेद में ये सभी बातें लिखी है। चलिए, खुद का गड्ढा खुद खोद रहे हैं और जबरदस्ती कर रहे हैं मुझ जैसे क्रिश्चियंस को उनके वेद को उन्हीं के सामने ओपन करके दिखाए कि किसमें क्या भरा हुआ है, पवित्रता, अशुद्धता, गंदगी, अश्लीलता क्या है। आगे देखिए।
मूल रूप से यहोवा उनका खुदा है। जीसस को भी यहोवा की सारी शक्तियां मिली हुई हैं।
जैसे बहुत सारे लोग गलती करते हैं, वही गलती राहुल मलिक ने भी किया है। और विशेष तौर पर यह गलती जो है हमारे मुसलमान भाई करते हैं, जब वो ये कहते हैं कि ईसाइयों का खुदा यहोवा है और यीशु मसीह को सारी ताकत मिली है। बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत राहुल मलिक। और क्रिश्चियन पोजीशन को जानने के लिए आपको बाइबल पढ़ना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब हम बाइबल पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि क्रिश्चियन ऐसे खुदा को मानते हैं जो त्रिएक है, यानी कि खुदा का अस्तित्व एक है, उनका व्यक्तित्व तीन है। हम सिर्फ पिता को यहोवा नहीं कहते हैं। जब आप बाइबल पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि हम पिता को भी यहोवा कहते हैं, पुत्र को भी यहोवा कहते हैं और पवित्र आत्मा को भी यहोवा कहते हैं। इसके काफ़ी सारे रेफरेंसेस बाइबल में हैं। और जब आप यूहन्ना के किताब पहला अध्याय पढ़ते हो, वहां पर आपको पता चल जाता है कि यीशु मसीह जो है सृष्टि से पहले ही थे, पिता के साथ ही थे, पवित्र आत्मा के साथ ही थे। और इतना ही नहीं, यीशु मसीह ने एक घटना में यह भी कहा, यूहन्ना सत्रह अध्याय पांचवा वचन में, पिता सृष्टि के पहले जो महिमा थी वो महिमा मुझे दोबारा देना। मतलब यीशु मसीह, पिता और पवित्र आत्मा ये एक ही यहोवा है, ना कि यीशु मसीह को ताकत दिया गया। आगे सुनिए ये क्या कहना चाहते हैं और कौन सा वचन मिसकोट कर रहे हैं, सुनिए।
सब जानते हैं, मैथ्यू 28:18 आप पढ़ेंगे पता चल जाएगा।
जी बिल्कुल, आप मत्ती की किताब 28वां अध्याय 18 वचन पढ़ के देख लीजिए, वहां पर आपको पता चलेगा। जब आप बाइबल को उसके संदर्भ में पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि मनुष्य रूप में यीशु मसीह आने के कारण सारा अधिकार जो है उनके पास दिया गया है। और इतना ही नहीं, वहीं पर क्यों रुक गए, अगर आप 19वें वचन में आते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि यीशु मसीह ने क्या कहा। यीशु मसीह कहते हैं कि तुम सभी जाति के लोगों को चेला बनाओ, पिता पुत्र पवित्र आत्मा के नाम से उन्हें बपतिस्मा दो। और यही चीज हम कर रहे हैं। और आप इन बातों को क्यों इनकार करते हैं जब आप ऊपर का वचन स्वीकार करते हैं? तो क्रिश्चियंस क्या मानते हैं? वो मानते हैं कि खुदा त्रिएक है और यीशु मसीह मनुष्य के रूप में आने के कारण उनको जो है वो सारी शक्ति दी गई है। लेकिन यीशु मसीह के पास पूरा का पूरा महिमा सृष्टि के पहले था। ये हम यूहन्ना के किताब सत्रह अध्याय पांचवा वचन में पढ़ सकते हैं। आगे सुनते हैं,
ईशाह पढ़ेंगे 9 का छठा वचन, आपको पता चल जाएगा।
क्या पढ़ना है ईशा? मैं एक एक सेकंड के लिए सोच में पड़ गया ये कौन सा अध्याय है। आ, ये कह रहे हैं कि यशायाह की किताब नौवां अध्याय छठा वचन हमको पढ़ना है। जी बिल्कुल, मैं राहुल मलिक से ही नहीं बल्कि उनके सारे चेलों से रिक्वेस्ट करूंगा कि ये यशायाह के किताब जो है नौवां अध्याय का छठा वचन प्लीज एक बार आप पढ़ लीजिए। अगर आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा क्या यीशु मसीह को शक्ति दी गई है या फिर वो कौन है। चलिए मैं वो वचन जो है पढ़ के सुना देता हूं, क्योंकि राहुल मलिक के पास बाइबल नहीं है और उनके चेलों के पास भी बाइबल नहीं है, तो प्लीज आप ध्यान से सुनिए। क्योंकि हमारे लिए एक बालक उत्पन्न हुआ, हमें एक पुत्र दिया गया और प्रभुता उसके कंधे पर होगी, प्रभुता उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अद्भुत युक्ति करने वाला, पराक्रमी परमेश्वर, अनंत काल का पिता, और शांति का राजकुमार रखा जाएगा। अगर आप पूरा अध्याय पढ़ेंगे यशायाह की किताब में यीशु मसीह की भविष्यवाणी से हमें पता चलता है कि यीशु मसीह खुदा है। राहुल मलिक ने कहीं इंटरनेट से कुछ कॉपी पेस्ट मार ली, इसलिए वो रेफरेंस भी जो है गलत दे रहे हैं। यीशु मसीह खुदा होने का स्ट्रांग बयान हम यशायाह के किताब में ही लेकर आते हैं और बहुत सारे वचन है, लेकिन यशायाह का किताब एक बहुत ही सुंदर किताब है, उसके अध्याय नौ में आप पढ़ सकते हैं। धन्यवाद राहुल मलिक, आप हमारा काम आसान कर रहे हैं, आपके चेलों को आप मुफ्त में यीशु मसीह का शुभ संदेश बांट रहे हैं। बांटते रहिए, क्योंकि यीशु मसीह और खुदा का खासियत यही है कि शैतान गलत रास्ते पे भी जाए, परमेश्वर अपने योजना को पूरा करेंगे। तुम्हारे गलत योजना में भी जो है परमेश्वर अपने सुसमाचार को तुम्हारे द्वारा लाखों को प्रचार करवा रहे हैं। And I am happy for that. That's the beauty of a biblical God. चलिए आगे सुनते हैं और कौन सा वचन को मिसरिप्रेजेंट किया है।
लूक पढ़ेंगे दस का आप उन्नीसवां वचन है, आपको पता चल जाएगा कि यहोवा की सारी की सारी शक्तियां ईसा मसीह को दी गई है। इसी
तो एक और बार राहुल मलिक ये साबित कर देंगे अभी, जैसे मैं वचन को पढ़ूंगा कि उन्होंने ये वचनों को नहीं पढ़ा है, कहीं से कॉपी पेस्ट मार ली है। और दुख की बात है उनके चेलों ने भी एक बार वो रेफरेंसेस को चेक नहीं किया। मैं रिक्वेस्ट करूंगा राहुल मलिक के जितने भी समर्थक हैं, चेले हैं, वो जो जो रेफरेंस दे रहे हैं कृपया एक बार रीड करके देखिए। चलिए मैं आपके लिए रीड कर देता हूं लूका की किताब दसवां अध्याय उन्नीसवें वचन में क्या वही लिखा है जो राहुल मलिक कहना चाहते हैं। यीशु मसीह यहां पर कहते हैं, देखो मैंने तुम्हें सांपों और बिच्छुओं को रौंदने का और शत्रु की सारी सामर्थ्य पर अधिकार दिया है और किसी वस्तु से तुम्हें कुछ नहीं होगी। Thank you very much Rahul Malik, ये वचनों को लोगों के सामने पढ़ने के लिए और ये साबित करने के लिए कि यीशु मसीह के जो बच्चे हैं उनको यीशु मसीह ने क्या शक्ति दी है। वो वादा करते हैं, क्या करते हैं वादा में उन्होंने कहा कि शत्रु की सारी सामर्थ्य पर अधिकार दिया है हमें। हमारे विरुद्ध उठने वाले कोई भी शत्रु हो, चाहे आप जैसे हो जो आप नादानी से अनजाने से कर रहे हो, आप सुधर जाओगे, मैं आशा करता हूं, प्रार्थना करेंगे आपके लिए हमारी सारी टीम और सारे क्रिश्चियन कम्युनिटी। लेकिन कोई भी अंधकार जो है, कोई भी शत्रु है, हमारे ऊपर अधिकार नहीं पा सकता है और कोई भी वस्तु से हमें हानि नहीं होगी। तो जो लोग धमकी देते कमेंट्स में, आपको उठा लेंगे, काट देंगे, फेंक देंगे, हमारा खुदा आज भी जिंदा है। यीशु मसीह सूली पर सिर्फ अपने जान को नहीं दिया है, वो तीसरे दिन जी उठा है और वादा करता है कि कोई भी हानि नहीं होगी। Thank you very much Rahul Malik, आप मदद कर रहे हैं क्रिश्चियंस को, उनका आशीष क्या है जानने के लिए। प्रभु आपको बहुत जल्द बदलेगा और मैं आशा करता हूं कि एक दिन अगर परमेश्वर की मर्जी है आप अपनी गवाही दोगे कि राहुल मलिक मैं कैसा था। अगर आपको जानना है यूट्यूब में जाकर सर्च कीजिए और आज मैं प्रभु यीशु का गवाही बना हूं। सभी लोग राहुल मलिक के लिए प्रार्थना कीजिए, लेकिन तब तक जितने गलत बात राहुल मलिक ने बताया उसका जवाब देना हमारा फर्ज बनता है, ताकि क्रिश्चियंस कंफ्यूज ना हो और हमारे प्यारे हिंदू भाई बहन भी धोखे में ना रहें गलत चीजों को सीखकर। चलिए आगे सुनते हैं और इनका कहना क्या है।
इसलिए कहता हूं,
छोटा बच्चा जान के ना कोई आंख दिखाना रे।
छोटा बच्चा समझकर ईसा को सामान्य मत समझना। छोटा बच्चा नहीं है, यहोवा की सारी शक्तियां उसमें है, तो थोड़ा सावधान रहना।
बिल्कुल राहुल मलिक, अपने ही शब्दों से आपका न्याय हो जाएगा। बहुत ही सावधान रहना, क्योंकि यीशु मसीह का मजाक उड़ा रहे हो आप, अपने सृष्टिकर्ता की मजाक उड़ा रहे हो, आपको बनाने वाले का आप मजाक उड़ा रहे हो। बहुत ही सावधान रहना जरूरी है आपके लिए, हमारे लिए नहीं।
विषय पर आते हैं दी एक्स रेटेड बाइबल। देखिए, सबसे पहले जो बाइबल के विषय में बताना चाहता हूं कि इसमें अश्लीलता बहुत ज्यादा भारी पड़ी है। हैरी पॉटर की कहानियां हैं, ऐसी कहानियां हैं, लेकिन फिर भी कुछ चीजें बाद में हो सकता है मिलाई गई हो, इसीलिए धर्म ग्रंथ को केवल समझना है, द्वेष नहीं करना किसी से भी, ना ईसाइयों से ना बाइबल से, द्वेष नहीं करना है। उसमें जो गलत है ठीक है, बस तुलनात्मक अध्ययन करना है कि क्या ये ठीक हो सकता, क्या यहोवा ने मिला है, बाद में ईसाइयों ने अपने स्वार्थ में राजाओं ने मिला लिया और हैरी पॉटर की कहानियां तो नहीं बना ली।
तो यहां पर राहुल मलिक जो हैं वो ये कह रहे हैं कि बाइबल में अश्लीलता पड़ी है, हैरी पॉटर जैसी कहानी पड़ी है। जैसे मैंने शुरुआत में कहा, और मैं दोबारा एक चीज आपको कह देता हूं, जिस व्यक्ति के अंदर गंदगी है, सोच में पूरा गंदगी भरा हुआ है, वो गंदे चीजों को ही देखेगा। अगर लाल चश्मा पहना है सब कुछ लाल ही दिखेगा। तो राहुल मलिक को सही सही लाल चश्मा उतरना है, अपने गंदे नजर से बाहर आना है, ताकि आपको पता चलेगा कि बाइबल में अश्लीलता है या नहीं। तो चलिए हम देखेंगे, जब जब वो सवाल उठाएंगे हम साबित करके दिखाएंगे बाइबल में अश्लीलता नहीं है। दूसरी बात उन्होंने ये कहा कि इंसान को मान लेना चाहिए कि उस धर्म ग्रंथ में मिलावट है या नहीं। अगर है तो मान लेना चाहिए और ये सोचना चाहिए कि किसने मिलाया होगा, ईसाइयों ने मिलाया होगा। मैं राहुल मलिक का लॉजिक जो है ना बहुत मुश्किल से समझ पाता हूं, क्योंकि लॉजिक ही नहीं होती। पहली बात <laughs> लॉजिक ही नहीं होती है। पहले हमको जानना है कि यदि खुदा का कलाम है, यानी कि खुदा का एक धर्म ग्रंथ है, खुदा की वाणी है, अगर उसमें मिलावट हो रही है, मतलब खुदा उतना क्षमता नहीं रखता है, खुदा के अंदर उतना सामर्थ्य नहीं है वो अपने किताबों को प्रिजर्व करके रख सके। जी हाँ दोस्तों, खुदा अपनी किताबों को प्रिजर्व नहीं कर सकता है। तो अगर राहुल मलिक ये बात को मान रहे हैं कि वेदों में, पुराणों, पुराणों को तो वैसे मानते नहीं है, वेदों में, गीता में जो है मिलावट हो गई है, इंसान ने मिलावट कर दी है, गलत गलत बातें डाल दी हैं, तो इसका मतलब यह है कि खुदा के अंदर ताकत नहीं है, वो सर्वशक्तिमान नहीं है, वो अपने बातों को, अपने प्रकटीकरणों को संभाल नहीं सकता है। जब खुदा अपने ही प्रकटीकरण को संभाल नहीं सकता है, वो अपने सृष्टि को क्या संभालेगा?
लेकिन बाइबल का खुदा ऐसा नहीं है। जिस खुदा को हम मानते हैं वो परमेश्वर सत्य है और जो बाइबल में घटनाएं हैं उसमें कोई मिलावट नहीं कर सकता है। जो जो लोगों ने मिलावट करने की कोशिश की है पहले ईस्वी से लेकर आज तक कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनका कोशिश नाकाम हुआ है। इससे पता चलता है कि कौन सा परमेश्वर का किताब है। अपने मुंह से खुद का खुलासा कर दिया है, खुद के धर्म ग्रंथ को गलत साबित कर दिया है और कह दिया है कि खुदा में उतनी क्षमता नहीं है वेदों को संभालने के लिए, मिलावट हो गई है। लेकिन ये पवित्र बाइबल मेरे प्रिय भाई बहनों, इसमें कोई मिलावट नहीं है, इसमें कोई भी गलत बातें नहीं है और इसको गलत साबित करने वाला इस दुनिया में नहीं है। अगर वो अपने सोच में है कि मैं दुनिया दुनिया में ऐसा व्यक्ति बन गया हूं कि पवित्र शास्त्र को मैं गलत साबित कर सकूं, तो मैं उनके लिए नीति वचन छब्बीसवां अध्याय पांचवां वचन ही पढ़कर सुनाना चाहूंगा कि एक मूर्ख को उसके मूर्खता के अनुसार ही जवाब देना, जो कि आने वाले एपिसोड्स में आप देखोगे किस प्रकार राहुल मलिक के मूर्खता के अनुसार, उसके मूर्खता के अनुसार हम जवाब देंगे, ताकि वो खुद के नजरों पे स्कॉलर और वाइज ज्ञानी ना बन बैठे। और बाइबल में जैसे उन्होंने कहा कि कुछ ईसाई पादरियों ने, ईसाइयों ने अपने फायदे के लिए मिला लिया होगा, यहां पर लॉजिक थोड़ा खटकता है। मान लेते हैं एक ही बार में कि बाइबल में अश्लीलता है, नाम के लिए मान लेते हैं कि बाइबल में अश्लीलता है, गंदी गंदी बातें हैं, तो कोई ईसाई पादरी या फिर क्रिश्चियन लोग अगर अपने फायदा के लिए बाइबल को बनाना ही चाहते हैं तो बाइबल में तो एकदम साफ सुथरा रखेंगे सब कुछ, सही ना? तो अश्लीलता कैसे ऐड करेंगे? राहुल मलिक को लॉजिक का कुछ आइडिया है या फिर बस जो मन में आया वो बकते जा रहे हैं? बाइबल एक ऐसा किताब है, एक ऐसा एकमात्र पुस्तक है जिसमें सभी बातें जैसे घटी थी इतिहास में वैसे लिखा गया है। चाहे वो बातें पढ़ने के लिए कुछ लोगों को अजीब लगता होगा, वो बातें वैसे लिखी हैं। दाऊद के बारे में आप पढ़ सकते हैं, आप बहुत सारे अमनोन के बारे में आने वाले वीडियो में राहुल मलिक हमको बताएंगे, लूत और उनके बेटियों के बारे में जो गलत तरीके से उन्होंने प्रस्तुत किया, जिसका सही तर्जुमा यानी एक्सप्लेनेशन मैं आपको दूंगा। बाइबल जैसे घटना हुई उन घटनाओं को वैसे रिकॉर्ड करती है। अगर जो सही है वो गलत है, उसको जो सही है उसको ले लेना, जो गलत है उसको हटा देना, मतलब ये इंसान खुदा से भी ताकतवर बन गया कि वो निर्णय ले रहे कि ये होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। अगर खुदा से है, पहली बात वो खुदा खुद प्रिजर्व करेगा। अगर मिलावट हो गई, कौन से आधार पर ये चेक कर रहे हैं? इस आधार पर ये मुझे अच्छा लगा मैं ले लूंगा, ये मुझे अच्छा नहीं लगा निकाल दूंगा। इसे स्कॉलरशिप नहीं कहते हैं, इसे कहते हैं खुद की मनगढ़ंत कहानी बनाना, इसको कहते हैं जबरदस्ती और खुद के दुनिया में जीना, इसको कहते हैं कन्वीनियंस। जैसे हम इस्लाम में देखते हैं जब भी मोहम्मद साहब कुछ भी गलत काम करते हैं, अल्लाह से उनको रेवलेशन आ जाता है। आयशा उनकी जो फेवरेट पत्नी है वो कहती है कि तुम जब भी कुछ भी करते हो अल्लाह से तुम्हें अप्रूवल मिल जाता है। तो ऐसा कन्वीनियंट रेवलेशन अगर आप ले रहे हो, इससे साबित होता है कि आपका वर्ल्ड व्यू गलत है। लेकिन बाइबल ऐसा नहीं है। क्या बाइबल में अश्लीलता है? हैरी पॉटर जैसी कहानी है? आगे आने वाले एपिसोड में हम साबित करके रहेंगे ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन वेदों में आपको हैरी पॉटर जैसे कहानी मिलेंगे और अश्लीलता।
आपको बताऊंगा, मैं पढ़ूंगा नहीं, स्क्रीन में बताऊंगा, आप खुद पढ़ लीजिए और आपको खुद लज्जा हो जाएगी। क्या इन किताबों को मैं मान रहा हूं, क्या इन किताबों का अस्तित्व होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? अगर है तो लिखने वाला किस सोच के साथ लिखा होगा? आगे सुनिए।
बस अंतर ये करना कि क्या इसमें कहानियां ही कहानियां भरी पड़ी हैं या कुछ साइंस टेक्नोलॉजी ज्ञान विज्ञान की बातें भी इसमें है। तो खैर कुछ आपको नमूने के तौर पर इस वीडियो में आपको बहुत महत्वपूर्ण बातें बताऊंगा।
तो यहां पर राहुल मलिक का जो इंट्रोडक्शन था ये वीडियो का, तो इससे हमें ये पता चलता है कि राहुल मलिक का उद्देश्य ये है कि वो क्रिश्चियनिटी के विरुद्ध उनके मन में जो नफरत है उसको बयान करना है, यीशु मसीह के विरुद्ध जो नफरत है वो बयान करना है, और साथ ही साथ खुद का मजाक बना के लेना है, खुद को एक्सपोज करना है। और इतना ही नहीं, उनके वेदों का भी खुद का वो मजाक बना के लेने वाले हैं। ये आने वाले एपिसोड्स में आप देखने वाले हो। तो बने रहिए दोस्तों हमारे साथ इस रोमांचक सीरीज में, जहां पर हम डंके की चोट को जोर से बजाएंगे और राहुल मलिक के सारे पोल को खोलेंगे। और जो उनका कहावत है वो मजाक में बोलते हैं, वो क्या है? आगे कुआं पीछे खाई, बीच में फंस गए ईसाई। आगे खू आगे कुआं पीछे Francis जैसे ईसाई, बीच में फंस गए हमारे बेचारे राहुल भाई, जिनकी हो रही है जम के पिटाई, होते रहेगी आगे भी जम के पिटाई। तो हमारे इस सेवकाई के लिए प्रार्थना कीजिए, ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हम ऐसे ही बाइबल विरोधी, मसीह विरोधियों का सवालों का जवाब पहला पतरस तीसरा अध्याय पंद्रह वचन के अनुसार हम देते रहें, और दूसरा कुरिन्थियों दसवां अध्याय पंद्रह वचन के अनुसार, पांचवें वचन के अनुसार हम सारे सवालों को यीशु मसीह के अधीन लाएं और सत्य का प्रचार करें। प्रभु आप सभी को आशीष करें। विश्वास में दृढ़ रहिए। पवित्र शास्त्र ये सत्य है और ये सत्य रहेगा। गॉड ब्लेस यू. अगले एपिसोड में आपसे मिलते हैं।